Hello everyone, Nav Bharti study circle में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, इससे पहले के मेरे वीडियो में मैंने आपको खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के बारे में बताया। खाद्य श्रृंखला में हमने देखा कि किस प्रकार से उत्पादक और उपभोक्ता एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं और भोजन का एक दूसरे के लिए लिंक बनते चले जाते हैं, यानी उत्पादक से प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार खाद्य जाल में हमने देखा कि विभिन्न प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर एक जटिल जाल का निर्माण करती हैं और इसमें हर प्रत्येक पोषक स्तर पर यानी ट्रॉपिक लेवल पर उपभोक्ता के लिए विभिन्न प्रकार के भोजन के विकल्प उपस्थित होते हैं। आज के हमारे इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एनर्जी फ्लो इन इकोसिस्टम और साथ ही पढ़ेंगे Ecological Pyramid के बारे में, यानी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह किस प्रकार से होता है और पारिस्थितिकी पिरामिड क्या होते हैं। हमें खाद्य श्रृंखला से ये तो पता चला कि एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पर ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। आज के इस वीडियो में आप देखेंगे कि कितने प्रतिशत ऊर्जा ट्रांसफ़र होती है।
पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह, एनर्जी फ्लो इन इकोसिस्टम। कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। प्रत्येक जीव को अपने जैविक क्रियाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार इकोसिस्टम भी एक एक्टिव तंत्र के रूप में, क्रियाशील तंत्र के रूप में कार्य करता है और इस क्रियाशीलता को बनाए रखने के लिए इसमें भी सतत ऊर्जा के प्रवाह की आवश्यकता होती है। हमें पता है कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का जो प्रमुख सोर्स है वो क्या है? सूर्य है। सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को हरे पादप उत्पादक के रूप में कार्य करके अपना भोजन बनाते हैं, यानी सौर ऊर्जा को वो खाद्य ऊर्जा या रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं और इस खाद्य ऊर्जा या रासायनिक ऊर्जा को ही बाद में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता काम में लेते हैं। इस प्रकार ऊर्जा का प्रवाह उत्पादक से उपभोक्ता तक होता रहता है। तो सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा का केवल एक प्रतिशत भाग ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में काम आता है। कोई भी जीव प्राप्त की गई ऊर्जा को सिर्फ 10% ही एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर में ट्रांसफ़र करता है, बाकी 90% जो एनर्जी है वो हीट के रूप में वापस उसका लॉस हो जाता है। तो ये बात सुन ध्यान देने वाली है कि जो इकोसिस्टम है, इस इकोसिस्टम के अंदर उत्पादक, उत्पादक से उपभोक्ता जो कि प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक होते हैं, उनमें ऊर्जा का जो ट्रांसफ़र है वो केवल 10% तक ही होता है, बाकी शेष 90% जो एनर्जी है वो हीट के रूप में लॉस हो जाती है। यानी अगर उत्पादक ने 100% एनर्जी ली है तो 90% एनर्जी हीट के रूप में लॉस हो जाएगी और 10% एनर्जी ही हर्बीवोरस या जो प्राथमिक उपभोक्ता है उस तक ट्रांसफ़र होगी, और उसका भी फिर 90% लॉस होने के बाद यानी 10 का भी अगर हम परसेंट निकालें तो 0.1% एनर्जी ही सेकंड ट्रॉपिक सेकंड जो कंज्यूमर है, द्वितीयक उपभोक्ता है, उस तक ट्रांसफ़र होती है। तो इस प्रकार प्रत्येक इकोसिस्टम के अंदर ऊर्जा के औसतन 10% ही ट्रांसफ़र होती है और 90% ऊर्जा का जो है वो लॉस हो जाता है। और इसे ही हम इकोलॉजी का दक्षांश का नियम यानी रूल ऑफ इकोलॉजिकल टेंथ कहते हैं।
किसी भी स्थान पर यदि सौर ऊर्जा की मात्रा 100 कैलोरी है तो प्राथमिक उत्पादक उसे 10 कैलोरी और फिर उस उत्पादक को ग्रहण करने वाले जो शाकाहारी है उनके पास एक कैलोरी और उससे आगे जो द्वितीयक उपभोक्ता है उनके पास 0.1 कैलोरी ऊर्जा ही ट्रांसफ़र होती रहती है। पारिस्थितिकी तंत्र में जो ऊर्जा का प्रवेश, स्थानांतरण या वितरण है वो ऊष्मागतिकी के दो प्रमुख नियमों के आधार पर होता है। फर्स्ट है law of conservation of energy यानी ऊर्जा संरक्षण का नियम। इस नियम के अनुसार हम सुनते हैं कि किस स्थिर द्रव्यमान वाले तंत्र में ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता और न ही नष्ट किया जा सकता है, सिर्फ ये एक रूप से दूसरे रूप में स्थानांतरित होती है। और दूसरा नियम है लॉ ऑफ एनाट्रॉपी, एनाट्रॉपी का नियम। इसमें भी ऊर्जा के स्वरूप परिवर्तन या स्थानांतरण में ऊर्जा के कुछ भाग का लॉस होता है और यह लॉस ऊर्जा में वायुमंडल में ऊष्मा के या हीट के रूप में चला जाता है। इस प्रकार जो ये जो दो लॉ हैं, लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के जो दो लॉ हैं, इनके आधार पर पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता रहता है। एक और बात स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि इकोसिस्टम में जो एनर्जी फ्लो है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी एक दिशीय होता है। उत्पादक, उत्पादक से उपभोक्ता, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, इस प्रकार से एक ही दिशा में ऊर्जा का प्रवाह होता है। यानी जो उत्पादक है उसने जो ऊर्जा अवशोषित की है वो वापस सौर मंडल में नहीं जाएगी, वो ट्रांसफर होगी प्राथमिक उपभोक्ता पर, और फिर प्राथमिक उपभोक्ता ने जो ऊर्जा ग्रहण की है वो वापस नहीं जाएगी उत्पादक तक, वो जाएगी द्वितीयक उपभोक्ता तक। तो इस प्रकार से producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer, unidirectionally energy का फ्लो इकोसिस्टम के अंतर्गत चलता रहता है। और एक और बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि ओनली 10% एनर्जी ही वन ट्रॉपिक लेवल से अदर ट्रॉपिक लेवल पर ट्रांसफर होती है, 90% एनर्जी का हीट के रूप में वापस वायुमंडल में लॉस हो जाता है। एनर्जी फ्लो के लिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना आवश्यक है। जैसे फर्स्ट है, एनर्जी का जो प्रवाह है, जो ऊर्जा का प्रवाह है वो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है। उत्पादक सबसे पहले सौर ऊर्जा को ग्रहण करते हैं और उससे रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। फिर है उपभोक्ता इस बदली हुई रासायनिक ऊर्जा को उपयोग में लेकर अपनी विभिन्न क्रियाओं को संपन्न करते हैं और इस प्रकार 10% ऊर्जा वह ग्रहण करते हैं और 90% ऊर्जा को वो वापस हीट के रूप में इसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस प्रकार 90% एनर्जी का हीट के रूप में लॉस हो जाता है। ये डायग्राम है, इस डायग्राम में आप समझ सकते हैं कि जो सोलर एनर्जी है, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा है, उसे उत्पादक काम में लेते हैं, उन्हें रासायनिक ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करते हैं। लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स फर्स्ट। उसके बाद एनोट्रोपी नियम के अनुसार अगर हम बात करें तो प्रा-, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ता तक पहुंचते हुए ऊर्जा का स्थानांतरण जो एक दिशीय हो रहा है वो सिर्फ 10% ही ऊर्जा ट्रांसफर हो रही है, बाकी 90% ऊर्जा का जो है वो हीट के रूप में लॉस हो रहा है।
ये डायग्राम में आप देख सकते हैं कि थाउजेंड जो हंड्रेड परसेंट कैलोरी उत्पादक में है तो वो प्राथमिक उपभोक्ता पर दस परसेंट और द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता तक पहुंचते पहुंचते क्रमशः वन और ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट ही एनर्जी का फ्लो हो रहा है। यही सोलर एनर्जी फिर वो प्रोड्यूसर और प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक ट्रांसफ़र हो रही है और स्थानांतरित होने के बाद जब वो उनकी डेथ हो जाती है तो डिकम्पोजर्स तक, और बाकी जो नाइन्टी परसेंट है वो हीट के रूप में वापस वायुमंडल में जा रही है। ये वो जो फैक्ट्स मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं उसके अंदर आप देखिए कि जो एनर्जी फ्लो है वो यूनिडायरेक्शनल इसके अंदर हमें दिख रहा है कि जो प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूसर से हर्बीवोरस और हर्बीवोरस से कार्निवोरस, तो ये यूनिडायरेक्शनल ऊर्जा का प्रवाह है, एक दिशीय ऊर्जा का प्रवाह यहाँ पर दिखाया गया है। नेक्स्ट है आपका Ecological Pyramid यानी पारिस्थितिकीय पिरामिड किसे कहते हैं। पारिस्थितिकीय पिरामिड में हम देखेंगे कि यह एक प्रकार की उत्पादक उपभोक्ता व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक खाद्य स्तर को एक ट्रॉपिक लेवल के रूप में जानते हैं और जब इस ट्रॉपिक लेवल को हम ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं, ग्राफ के द्वारा इस संरचना को समझाते हैं, तो उसे हम Ecological Pyramid कहते हैं। उत्पादक और उपभोक्ता की संख्या के आधार पर जो Ecological Pyramid है उसे तीन भागों में बांटा जाता है, जैव भार के आधार पर, ऊर्जा के आधार पर और उपभोक्ता की संख्या के आधार पर। इस प्रकार के इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को चार्ल्स एल्टन ने दिया था। उनके नाम के आधार पर ही इन पिरामिड को एल्टोनियन पिरामिड भी कहा जाता है। Ecological Pyramid के अंदर जब हम पारिस्थितिकी पिरामिड के अंदर हम ये देखते हैं कि सभी पिरामिड सदैव सीधे नहीं होते हैं, कभी-कभी ये उल्टे भी होते हैं। यानी जब नीचे से चौड़े और ऊपर से नुकीले पिरामिड होते हैं तो उन्हें हम सीधा पिरामिड कहा जा कहते हैं, जबकि बेस जिसका सकरा होता है और जो टॉप पर से ब्रॉड होते हैं उन्हें उल्टा पिरामिड कहा जाता है। तो अलग-अलग प्रकार के पिरामिड्स में ये कभी सीधे या उल्टे हो सकते हैं, किंतु ऊर्जा के पिरामिड में सदैव ही पिरामिड सीधा बनता है। पारिस्थितिकी पिरामिड के प्रकार, टाइप्स ऑफ Ecological Pyramid, ये तीन प्रकार के होते हैं। जीवों की संख्या के आधार पर द पिरामिड ऑफ नंबर्स, जैव भार के आधार पर पिरामिड ऑफ बायोमास और ऊर्जा के आधार पर पिरामिड ऑफ एनर्जी। यानी जीवों की संख्या के पिरामिड, जीव भार का पिरामिड और ऊर्जा के पिरामिड। फर्स्ट है पिरामिड ऑफ नंबर, संख्या के पिरामिड। पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादक यानी प्रोड्यूसर तथा क्रमशः विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं की संख्या के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को हम पिरामिड ऑफ नंबर्स या जीव संख्या के पिरामिड के नाम से जानते हैं। यानी किसी भी इकोसिस्टम में जो खाद्य प्रणाली है या खाद्य श्रृंखला है उसके जो अलग-अलग पोषक स्तर है, विभिन्न स्तरों पर जीवों की संख्या की क्या व्यवस्था रहती है, उसे हम Ecological Pyramid में पिरामिड ऑफ नंबर्स के नाम से जानते हैं। ये पिरामिड में बेस जो आधार है वो उस पर उत्पादक को रखा जाता है। उत्पादक यानी ग्रीन प्लांट्स जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, और जैसे जैसे बेस से हम ऊपर की तरफ जाएंगे तो प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ताओं को रखा जाता है। तो इस पिरामिड, पिरामिड की जो शेप है, हमने देखा है कि पिरामिड का जो बेस है वो ब्रॉड होता है और जो उसका टॉप है वो सकरा होता है, यानी एक ट्रायंगल शेप जो एक पिरामिड शेप नज़र आती है उसमें आधार भाग चौड़ा होता है और उसका ऊपरी भाग जो है वो नुकीला या सकरा होता है। तो इसमें आधार भाग पर तो हम प्लांट्स को या उत्पादकों को रखते हैं और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ते जाते हैं उनके प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ताओं को रखते जाते हैं। तो जो एक ग्रासलैंड है या फॉरेस्ट है या तालाब है या खेत है, उसमें जो जीव संख्या का जो नंबर के आधार पर जो पिरामिड बनता है वो हमेशा कैसे बनता है, सीधा यानी अपराइट बनता है। किंतु परजीवी खाद्य श्रृंखला वाले इकोसिस्टम में जो Ecological Pyramid बनता है वो हमेशा उल्टा बनता है। क्यों? क्योंकि उसमें जो बेस है, यानी जैसे अगर हम एग्जांपल लें कोई एक पेड़ का लें तो कोई एक पेड़ है उस पर पेड़ की संख्या कितनी है, एक, तो ये हमेशा उल्टा बनेगा। उल्टा मीन्स अगर ट्रायंगल को हम उल्टा कर लेते हैं तो जो इसका बेस है वो सकरा रहेगा और उसका जो टॉप है वो ब्रॉड रहेगा, चौड़ा रहेगा। क्यों? क्योंकि जो बेस पर एक पेड़ है वो पेड़ की संख्या एक है, लेकिन उस पर रहने वाले जो प्राथमिक उपभोक्ता है, बहुत सारे पक्षी हैं, वो उनकी संख्या ज़्यादा है। फिर उन पक्षियों पर भी रहने वाले जो द्वितीयक उपभोक्ता यानी किसी प्रकार की कोई भी लाइसिस या जुएं हैं तो उनकी संख्या और ज़्यादा है। और तृतीयक उपभोक्ता जो कि द्वितीयक उपभोक्ता पर रहते हैं, जैसे बहुत सारे बैक्टीरिया वगैरह, उनकी संख्या और भी ज़्यादा होती है। तो इसलिए जो परजीवी खाद्य श्रृंखला है उसके अंतर्गत बनने वाला जो पिरामिड है, पिरामिड ऑफ नंबर, वो सदैव उल्टा बनता है। नेक्स्ट है पिरामिड ऑफ बायोमास। जैव भार पिरामिड का जो ग्राफिकल, अगर हम जैव भार के आधार पर किसी भी जैविक भार के आधार पर अगर हम ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं तो उसे हम पिरामिड ऑफ बायोमास के नाम से जानते हैं। इसके अंतर्गत विभिन्न खाद्य स्तरों के प्रति इकाई क्षेत्रफल के आधार पर इसे प्रेजेंट किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जैव भार पिरामिड बनाने के लिए जीवों का जो ग्रॉस वेट है, सकल भार है, उसको आधार मानकर हम उसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं, जिसे कि हम पिरामिड ऑफ बायोमास कहते हैं। इस प्रकार जो एक पारिस्थितिकी तंत्र में हर पोषक स्तर पर कुल जीवों का जो सामूहिक भार है वो समय के संदर्भ में कुल फसल का या जो स्टैंडिंग क्रॉप है उसको प्रदर्शित करता चला जाता है।
जैव भार वाले पिरामिड में सीधे और उल्टे दोनों प्रकार के बनते हैं। अगर हम बात करते हैं किसी ग्रासलैंड की तो वह सीधा बनेगा, लेकिन जब बात करेंगे किसी भी तालाब पारिस्थितिकी तंत्र की तो उसमें जो पिरामिड ऑफ बायोमास है वो उल्टा बनता है। अगर हम बात करते हैं इसकी ग्रासलैंड वाले की, तो हम देखते हैं कि इसमें उत्पादक की संख्या अधिक होती है और उपभोक्ता स्तर पर बढ़ने के साथ साथ यह संख्या क्रमशः कम होती जाती है और इनके कम होने के साथ साथ इनका जीव भार भी, जो जैव भार है वो भी कम होता चला जाता है। इसलिए यह पिरामिड हमेशा सीधा बनता है। जबकि जब हम बात करते हैं किसी जलीय की, तो जलीय के अंतर्गत हम देखते हैं कि कोई भी जो उत्पादक है उनकी संख्या तो अधिक है, लेकिन उनका जो बायोमास है वो बहुत कम होता है। और जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते हैं तो ये पिरामिड के निचले स्तर पर तो सकरा हो रहा है और ऊपर बढ़ने के साथ साथ जो प्राथमिक, द्वितीयक या तृतीयक उपभोक्ता है, यानी कोई जू प्लैंकटॉन्स, छोटी मछली, बड़ी मछली, तो इनका जो बायोमास है, जैव भार है, वो अधिक होता है। इसलिए जो तालाब पारिस्थितिकी तंत्र है इसके अंतर्गत बनने वाला जो पिरामिड ऑफ बायोमास का शेप है वो हमेशा उल्टा होता है। नेक्स्ट है पिरामिड ऑफ एनर्जी, यानी ऊर्जा के स्तूप। पारिस्थितिकी तंत्र के इकाई क्षेत्र में किसी भी समयावधि विशेष में विभिन्न ट्रॉपिक लेवल द्वारा उपयोग की गई कुल ऊर्जा की मात्रा को जब हम ग्राफिकल प्रेजेंट से दर्शाते हैं, ग्राफिकल प्रेजेंट करते हैं, तो उस बनने वाले पिरामिड को हम पिरामिड ऑफ एनर्जी कहते हैं। शुरू में ही हमने बात करी थी, जब हमने Energy Transfer पढ़ा था तो हमने देखा था कि हर ट्रॉपिक लेवल पर जो एनर्जी का जो ट्रांसफ़र है वो कम होता चला जाता है, यानी सिर्फ 10% ऊर्जा ही एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पर स्थानांतरित होती है, बाकी 90% ऊर्जा हीट के रूप में लॉस हो जाती है। तो जो पिरामिड ऑफ एनर्जी है, ये बात याद रखिएगा कि पिरामिड ऑफ एनर्जी का जो डायग्राम है, जो पिरामिड है, वो हमेशा अपराइट यानी सीधा ही बनता है, चाहे वो कोई सा भी ग्रासलैंड हो, एक्वेटिक हो या किसी भी और प्रकार का परजीवी हो, किसी भी प्रकार की खाद्य श्रृंखला हो, उसमें बनने वाला जो Ecological Pyramid है, पिरामिड ऑफ एनर्जी का, वो हमेशा सीधा बनता है। क्यों? क्योंकि जो ऊर्जा है वो यूनिडायरेक्शनल होती है और साथ ही ऊर्जा का जो ट्रांसफ़र है वो प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता तक धीरे धीरे कम होता चला जाता है। इस डायग्राम में अच्छे से, इस डायग्राम के माध्यम से हम समझ पाएंगे कि पिरामिड ऑफ एनर्जी है वो उसका जो पिरामिड बन रहा है वो देखिए आप हमेशा सीधा बनता है, चाहे वो किसी भी तंत्र का हो। जिसमें देखिए जो प्राइमरी प्रोड्यूसर है इसमें एनर्जी इससे जो ट्रांसफ़र हो रही है primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer तक, तो वो हमेशा ऊर्जा की मात्रा जो स्थानांतरित हो रही है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है, यानी जो बेस है वो हमेशा ब्रॉड होगा और जो टॉप लेवल है वो हमेशा इसका सकरा होगा। तो ये बात हमेशा याद रखिए, अक्सर पूछा जाता है कि जो पिरामिड ऑफ एनर्जी है वो किस प्रकार का होगा किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में, तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि पारिस्थितिकी तंत्र चाहे कैसा भी हो, किसी प्रकार की भी खाद्य श्रृंखला हो,
ऊर्जा के आधार पर बनने वाला पिरामिड सदैव सीधा बनता है। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.